एक छोटी सी कहानी आप लोगों को सुनाते हैं प्यारे बंधुओं। एक बहुत ही धनी व्यक्ति था जिसके यहाँ मकान में एक चूहा रहता था। एक कहानी आप लोग बड़ी ध्यान से सुनिएगा, हमारे दादा भैया लोग जरूर समझे। एक बहुत ही धनी व्यक्ति था, तो उसके घर में मकान में एक चूहा रहता था। और वो जो धन, धनी व्यक्ति था माताओं बहनों, उसके घर में एक कबूतर पला हुआ था। एक कबूतर पला हुआ था, एक मुर्गा पला हुआ था और एक बकरा पला हुआ था। ये कहानी है, मतलब उदाहरण के तौर पे आपको हम कहानी समझा रहे हैं। तो क्या होता है, एक दिन घर की जो मालकिन थी वो बाजार गई और जब बाजार से लौटी तो एक चूहेदानी साथ में ले आई। चूहेदानी समझ रहे हैं आप लोग? चूहा फंसाने वाली नहीं, वो चूहेदानी होती, रोटी लगा के रख दिया जाता, चूहा आके उसमें फंस जाता, मर जाता है। तो भाई घर की मालकिन बाजार गई और चूहेदानी खरीद के ले आई। अब चूहा ऐसे झोला जो था उसमें चूहेदानी रखी हुई थी, उसको दीवार में टांग दिया। तो भाई चूहा सोचता है कुछ इसमें खाने पीने वाला होगा। चूहा उस झोले के अंदर गया तो देखा कि चूहेदानी रखी हुई है। अब चूहा बहुत डर गया, बाहर निकला और सीधे कबूतर के पास गया। ये कहानी है, आप लोग समझिएगा। भाई चूहे ने जब देखा कि भाई चूहेदानी आ गई है तो चूहा बहुत डर गया। अब घर में जो कबूतर पला हुआ था उसके पास गया और बोला, भैया भैया, अरे कबूतर भैया घर में चूहेदानी आ गई है। तो कबूतर बोला, हमसे क्या मतलब चूहेदानी आ गई, का हम फंसेंगे उसमें? अरे तुम डरो फंसोगे तुम, हमसे क्या मतलब है। भाई चूहा चुप हो गया। उसके बाद में मुर्गे के पास गया और चूहा बोला, अरे भैया मुर्गे भैया घर में चूहेदानी आ गई। मुर्गा बोला, अरे हमसे क्या मतलब, हम कौन सा फंसने जाएंगे उसमें, डरो तुम डरो, हमसे क्या मतलब है। अब भाई चूहा फिर चुप हो गया। फिर बकरे के पास में गया और जब बकरे के पास में गया तो बकरे से बोला कि भैया बकरे भैया घर में चूहेदानी आ गई है। अब बकरा जो था वो बहुत तेजी से बोला, हंस के हंस के बोला, अरे चूहेदानी आ गई, हमारा इतना बड़ा शरीर है, हम थोड़े ना चूहेदानी में फंस जाएंगे जाके, अब तुम डरो, तुम्हारे लिए आई, हमसे क्या मतलब है। अब भाई चूहा चुप हो गया। अब क्या करे, कबूतर के पास गया, कबूतर ने भी हंस के और डांट के टाल दिया। मुर्गे के पास गया, मुर्गा भी हंसने लगा और डांट के टाल दिया। बकरे के पास गया, बकरा भी कह रहा हमारा इतना बड़ा शरीर, हम थोड़े फंस जाएंगे जाके, तुम जानो तुम्हारा काम जाने, हमसे क्या मतलब। अब उसके बाद क्या हुआ, जिस दिन चूहेदानी आई उसी दिन घर की मालिक ने चूहेदानी को घर के कोने में वो रोटी लगा के और रख दिया कि चूहा आएगा इसमें फंस जाएगा। अब क्या हुआ, रात में कहीं से एक सांप आ गया भैया, और सांप जाकर के उसी चूहेदानी में फंस गया।
सांप आ गया, अंधेरा था भाई, और सांप उसी उसी तरफ से निकला जहां चूहेदानी रखी थी और उसमें जाके फंस गया। अब जब खटाक की आवाज हुई तो घर की मालकिन ने सोचा कि चूहा फंस गया, और घर की मालकिन अंधेरे में ही जाके वो चूहेदानी हाथ में ऐसे उठा लिया। भाई जहां रखा था उनको तो पता ही था हमने कहाँ रखा है, और वहां अंधेरा था, दिखता तो था नहीं कि चूहा है कि सांप है। घर की मालिक ने अंधेरे में जाके ऐसे चूहेदानी को हाथ में उठा लिया और जैसे चूहेदानी को हाथ में उठाया सांप ने डस लिया। अब जब सांप ने डस लिया वो रोने चिल्लाने लगी, घर के लोग इकट्ठा हो गए, भाई इलाज के लिए ले जाया गया, लेकिन वो ठीक नहीं हुई। काफी इलाज कराया गया, घर की मालकिन ठीक नहीं हुई। तो एक वैद्य ने बताया, एक दिन दो चार पांच दिन बीत गए और मालकिन वो ठीक नहीं हुई। तो एक वैद्य ने बताया, वो मालकिन जो थी उनके पति से वैद्य ने बताया कि देखो आपकी पत्नी ठीक हो जाएगी, लेकिन ऐसा करो जल्दी से कहीं से अगर तुम्हें मिल जाए तो कबूतर का सूप बना करके पिला दो अपनी पत्नी को। कबूतर का सूप मतलब जूस निकाल के उसको पिला दो पत्नी को अपनी। तो भाई अब घर में जब कबूतर पला है तो बाहर ढूंढने की क्या जरूरत है, और कबूतर तो घर ही में पला है। और भाई बहुत जल्दी तुरंत आवश्यकता है, भाई कोई मर रहा हो और कोई इलाज बता दे तो जल्दी उपलब्ध जो चीज है भाई तो जल्दी लेके आई जाएगी। अब घर में पला है तो क्या हुआ भाई, बाहर कहाँ लेने जाए। तो घर के मालिक ने तुरंत वही जो घर में कबूतर पला हुआ था उसी को काट के उसी का सूप बना के मालकिन को पिला दिया गया। अब विचार करो माताओं बहनों, चूहा सबसे पहले किसके पास गया था? कबूतर के पास। तो कबूतर ने क्या कहा था कि चूहेदानी आ गई तो हमसे क्या मतलब, हम कौन सा फंस जाएंगे उसमें जाके। आज सबसे पहले बलि पे कौन चढ़ा? कबूतर। अब उसके बाद में जब कबूतर का सूप पिलाया गया पत्नी को तो भाई वो ठीक हो गई, मालकिन सच में ठीक हो गई। जब ठीक हो गई तो दो चार दिन के बाद में उनके मायके वाले देखने आए। वही जो घर की मालकिन थी उनके मायके वाले देखने आए कि भाई हमारी बिटिया को सांप ने डस लिया था, ठीक हो गई। तो मायके वाले जब देखने आए तो भाई घर के जो मालिक थे भाई वो खुश हैं, उनकी पत्नी ठीक हो गई, खुश हैं, और फिर ससुराल के लोग आए हैं तो दावत तो करेंगे ही ना कुछ। तो उन्होंने कहा कहा कि भैया हमारी ससुराल के लोग आए हैं, अब हम कुछ दावत करेंगे। और दावत कौन सी? घर में जो मुर्गा पला हुआ था उसी को काट के और ससुराल वालों की दावत कर दी गई। अब विचार करो माताओं बहनों, दूसरे नंबर पे चूहा किसके पास गया था? मुर्गे के पास में। मुर्गे ने भी कहा था हमसे क्या मतलब, हम कौन सा फंस जाएंगे चूहेदानी में जाके। आज दूसरे नंबर पे बलि पे कौन चढ़ा? मुर्गा। मुर्गे को काट के दावत कर दी गई ससुराल वालों की। उसके बाद में जब वो भाई मालकिन जो थी पूरी तरह से स्वस्थ हो गई, एक डेढ़ महीने बाद बढ़िया अच्छी तरह से ठीक हो गई, स्वस्थ हो गई। तो घर के मालिक ने सोचा कि हमारी पत्नी बिल्कुल ठीक हो गई, भाई मरते मरते बची है, बिल्कुल ठीक हो गई, तो हम अपने मोहल्ले वालों की दावत करेंगे।
जितने मोहल्ले में लोग रहते थे, बोले हम अपने पूरे मोहल्ले वाले लोगों की दावत करेंगे। अब पूरे मोहल्ले वालों की जब दावत रखी गई तो दावत में माताओं बहनों क्या हुआ, वही घर में जो बकरा पला हुआ था, बकरे को काट के और पूरे मोहल्ले वाले लोगों की दावत कर दी गई। बकरे के पास में चूहा जब गया था तो चूहे ने जब कहा कि भैया घर में चूहेदानी आ गई है, तो बकरे ने क्या कहा था कि हमारा इतना बड़ा शरीर है, हम थोड़े जाके उसमें फंस जाएंगे, तुम डरो, तुम्हारे लिए चूहेदानी आई है। किसने कहा था? बकरे ने। आज क्या हुआ, तीसरे नंबर पे बलि कौन चढ़ा? बकरा। बकरे को काट के और पूरे मोहल्ले के लोगों की दावत कर दी गई। अब माताओं बहनों, पहले कबूतर मरा, फिर मुर्गा मरा, फिर बकरे की दावत हुई। तब तक चूहा बहुत दूर जा चुका है, तब तक वो चूहा घर से बहुत दूर जा चुका, चूहे का नंबर ही नहीं आया चूहेदानी में फंसने का। ना तो दोबारा चूहेदानी लगाई गई और ना तो चूहा फंसा, बल्कि वो घर छोड़ के बहुत दूर निकल चुका है। तो ये आपको कहानी हमने इसलिए समझाई कि बाबा साहब अंबेडकर ने कहा संगठित रहो, एक रहो, और संगठित जब हम होंगे, एक जब हम होंगे तो कोई हमको नुकसान नहीं पहुंचा सकता है। और आज के समय में जब हमारे किसी समाज के एक व्यक्ति को सताया जाता है तो अगला व्यक्ति ये सोचता है कि हमसे कोई मतलब नहीं है, अरे उनको सताया जा रहा है तो हमसे क्या मतलब है, हम क्यों बीच में जाएं, हम इनके लिए क्यों लड़ें, ऐसा नहीं सोचना है। ये कहानी हमने आपको इसलिए सुनाई कि आज उनके ऊपर है तो कल आपके ऊपर भी कोई मुसीबत आ सकती है। इसलिए बाबा साहब अंबेडकर, ज्योतिबा फूले, ललई सिंह यादव, रामास्वामी नायकर, संत कबीर, संत रविदास, इन महापुरुषों ने ये नहीं सोचा कि हम दूसरों के लिए क्यों लड़ें, दूसरों के लिए क्यों संघर्ष करें। पूरी जिंदगी वो इस समाज के लिए लड़ते रहे, इस समाज के लिए संघर्ष करते रहे और तब जाकर के आज हम लोगों को मान सम्मान की जिंदगी मिल पाई। बोलिए तथागत बुद्ध की, बोली बाबा साहब अंबेडकर की।